जहन सभी को ग्यान संगम एकेडमी पे आप सभी का स्वागत है साथ जुलाई को एक महा युद्ध है यानि सीटेट का पहला चरड है यानि आप पेपर जब पास करेंगे ना पेपर और नो पेपर टू तो आप जानते हैं कि एक सिक्षक के लिए एक पहली पगवाधा पार हो जाएगी और इसके वासे फाइनल एक्जाम का वेट रहेगा तो आप सभी को सीटेट साथ जुलाई का जो पेपर है इसके लिए सभी का स्वागत है आज के सेशन में क्योंकि आज जो जानकारी हम आपको बताने वाले हैं पेपर कब है क्योंकि यहां पार पेपर वन और पेपर टू वन और टू से लगता है कि पेपर वन सुबह होगा पेपर टू साम कोगल ऐसा है ने उल्टा है इसमें और बाकी सारी चीजे भी है तो चलिए लेकर चलते हम लोग तो सबसे पहले आपको करना क्या है आप जानते के बाद आपको क्या दिखने वाला है आपको ये दिखने वाला है एक ऐसा इंटरफेस एड्मिट काड डाउनलोड में आपको दिखेगा सेंट्रल टीचर एलिविल्टी टेस्ट जुलाई दोजार चौविस और यहां पर आपको एप्लिकेशन नंबर और डेटा वर्थ के आपको एड्मिट कार्ड जो रखेंगे वो कलर प्रिंट आउट रखेंगे ज्यादा सही रहेगा याद रखेगा एड्मिट कार्ड को हिसाब से आप एक्जाम सेंटर का डेटेल आपको मिल जाएगा आपका जो एक्जाम सेंटर है उसका लोकेशन और भलीभाती नाम यहां के भी है उस हिसाब से अपना लोकेशन आपको सर्च करना पड़ेगा ठिक है ऐड्रेस भी यहां पर आप जानते हैं दूसरी बात आप उस हिसाब से अपना डीटेल्स मिला लिजे क्या आपका डीटेल्स है यहां देखेगा दोनों पेपर के लिए language offer है आप check कर लिजेगा कोई गलती तो नहीं है अगर कोई गलती हो तो आपको इसका objection करना पड़ेगा paper 1 जो है 7 तारिको है और paper 2 भी 7 तारिको हो दोनों paper 7 तारिको है लेकिन timing दी हुई है paper 1 की timing 12 बजे से लेकर 4 बजे तक यानि दोपहर में paper है 12 से 4 और paper 2 जो है Sunday को ही है देकि सुबह 9.30 से 12 बजे तक है तो जो आप जानते है कि gate closing का time है वो सुबह वाले paper के लिए 2 बजे और साम वाले paper के लिए 9 बजे यानि आपका सुबह paper होगा paper 2 और साम को होगा paper 1 बात समझ में आई बात क्या हमने कहा हमने ये कहा कि paper 1 जो होगा वो paper होगा आपका दोपहर में यानि primary वाले students को paper देना होगा दोपहर में दो बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक ठीक न फोर थर्टी पीम तक देना होगा और gate आपके दो बजे बंद हो जाएंगे यानि एक घंटे पहले आपको पहुंचना ही पहुंचना है paper 2 जो primary वाले student है प्राइमरी करें जूनियर वाले इनको ध्यान पर रखना है कि इनको जो है six to eight के लिए होता है यह आपको clear हुआ कोई डाउट तो नहीं आराम से पेपर आपको देना है दूसरी बात देखें कि इसमें आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारी जानकारी दी हुई है और इस संबंद में हम लो एक एक जानकारी को देखेंगे कि कहां पर क्या क्या दि सकते और आप इसको पूरी तरह से चीजे देख सकते हैं लिखा हुआ है कि केंडेट हैविंग एड्मिट कार्ड विदाउट प्रापर विजबल फोटोग्राफ और सिंगनेचर विल नाट भी अलाउट टू एपिर इन सीटेट दोजार चोबीस इन एनी कंडिशन पहला ही यह बड़ा स्ट्रिक्ट लिखा है कि आपके एड्मिट कार्ड पे आपका फोटो आपका नाम और आपका सिंगनेचर एसपस्ट होना चाहिए अगर एसपस्ट नहीं है तो आपकी इंट्री नहीं होगी दूसरा कह रहा है फर्दर प्लीज चेक दपार्टिकुलर एंड अद अर्टिकॉलर आप एड्मिट काड़ इस नाट मैचिंग विद फाइनल कंफरमेशन पेज दक केंडिडेट में कम्यूकेट दसेम टू सीटेट फार नेसेसरी करेक्शन इमेडिएटली कह रहा है कि जो आपने फार्म भरते समय जो फाइनल समिशन फार पेज था उस से और इ इसके लिए सेंटर या इसके लिए सीटेट जो है जिमेदार नहीं होगा केंडिडेट शुड नाट ब्रिंग दियर ओन ब्लू या ब्लैक बाल पॉइंट पेंट राइट इस पार्टिकुलर इफेनी केंडिडेट को अपना ब्लैक या ब्लू पेन को लेकर जाना है तो आप दो से तीन पेन अपना रख लिजिएगा आपके पास होना चाहिए और ओर इजबी पास अधार कार्ड वो भी ओर इसके अलावा जो आपने मैंशन किया होगा आपने अपना फोटो आईडी प्रूफ आपके पास जो भी है तिक ना दूसरी बात कह रहा है एक्जाम खतम होने से पहले आपको जाने के अनुमती नहीं है आपको जो भी बुलेटीन में दिया गया वो इस इस्ट्रक्शन को फालो करना ही होगा इसके अलावा बात क्राइट को आपको सम्भाल के रखना है ठीक ना किसी भी परकर के टैबलेट हो गए चाकलिट हो गए केंडी फ्रूट्स बनाना एपल आरेंज ना फोल और स्नेक्स किसी भी परकार की क्या उनमती वहाँ पर नहीं है दूसरी बात बस यहां पर एक और बात कह रहा है केंडिडेट को क्या क्या करी करना है एक एडमिट कार्ड वन फोटोग्राफ यानि जो आईडी प्रूफ है आपके पास पैन कार्ड अधार कार्ड पासपोर्ट ड्राइविंग लाइसेंस या और आईडी में से कोई इसी में से कोई लेना है ड्राइविंग लाइसेंस ओटर आईडी पासपोर्ट पैन कार्ड या अधार कार्ड बाल पॉइंट पेन ब्लू या ब्लेक अफ गुड क्वालिटी वाटर बॉटर ट्रांस्पेरेंट आधा लीटर का ही पानी का बोटर लि यह आपको सीटेट पर लेकर जाना है जिससे आपको यह वीडियो इसलिए बनाये गए कि आपको सुविधा हो आप सही से समय से डाउनलोड कर ले अस विदा हो बताएं ठीक ना यह सारी जानकारी हम आपके साथ साजह कर रहे थे ठीक ना बाकी सारी चीज़ें आप देख सक तो वही बात कहा जा रहा है तो आपका टेस्ट होगा चलिए कोई नहीं तो चलिए इस सारी जानकारी उमीद है आप सभी को समझ में आ गई होगी यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में साजा कीजिएगा एक्जाम आपका बहतर हो सांदार हो आज साम को आपको पता भी ह आते हैं आवाज यतनी प्यारी होती है कि इंसान का बार बार पढ़ने और सुनने का मन करता है वैसे इंग्लीज की और आपके पास हिंदी की महराथन की क्लास हो गई है उसको भी एक बार जरूर दिखिएगा और कल मेरे द्वारा इवियस की भी महराथन क्लास कल साम साथ ब पर होगी चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का मस्त रहे जवर्जस्त रहे जिंदाबाद रहे मुस्कुराते रहे थैंक्यू सो मच